मुतर्म नजरीन आज भागी हुई आउरत को वापस बुलाने का नक्ष लेकर हम हाजिर हैं तो आईए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों अगर कोई शख्स किसी घैर की आउरत को लेकर फरार हो जाए भाग जाए या आउरत खुद किसी के साथ नामालूम जगह भाग गई और वापसी की कोई सूरत नदर नहीं आती तो चाहिए कि ये नक्ष आउरत के कपड़े के एक टुकड़ा में आउरत के कपड़े के ओ थोड़ा सा फाड़ लिया जाए और उस तुकड़े में ये तावीज लिखकर ये नक्ष लिखकर फतीला बनाया जाए और बत्ती की शकल बनाकर मिट्टी के नए चराग में सरसू का तेल डालकर चावराहे के बीच में चराग को रोशन किया जाए नक्ष के अदद को तर्तिवार लिखा जाए यानि जहां एक लिखा है वहाँ एक लिखा है फिर दो लिखा है फिर तीन फिर चार फिर पाँच उसके बाद चवदा पंदरा सोला और जो खाना खाली है उस खाना में भागी ही वी अवरत का नाम और उसकी मागा नाम लिखा जाए और चिराग जलाकर इन्ना लिल्लाहे वा इन्ना इलेहे राजियून 551 मर्तवा पढ़ा जाए दोस्तों ये अमल रोजाना करना है और 14 दिन तक करना है और हर दिन 551 की तादाद पूरी होने के बाद चिराग को बुझा कर अपने साथ घर लाए और फिर दोस्तरे दिन चिराग को साथ ले जाए पहले ही दिन की तरह अमल किया जाए 14 दिन तक की अमल कीजिए इन्शालला भागी ही भी आउरत वापस आ जाएगी दोस्तों चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राज नहीं किया है या पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राज कर ले ताकि इस किसम का तावीज या वीडियो जब अपलोड किया जाए तो आप तक पहले पहुँचे वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और कुछ पूछ रहा हो तो कमेंट बॉक्स तुमें लिखकर पूछ सकते हैं इनिशालला उसका जवाब दिया जाता है